झूठ बोलो, बार बार झूठ बोलो, कुछ कहो तो झूठ कहो, कुछ लिखो तो सिर्फ झूठ लिखो, और इतना झूठ फैलाओ कि तुम्हारा घर, प्रोपेगेंडा और यहाँ तक कि तुम्हारे नसों में भी झूठ चलता रहे। जनता का क्या है, भोली है, सनीमा देखती है और जब तक देखती रहेगी तब तक पागल बनती रहेगी। पर इस आड़ में तुम अपना घर आबाद कर लो, देश को छोड़ो, टूटे चाहे भाड़ में जाए। वैसे भी तुम्हारी बेशर्म पत्रकारिता का क्या है, जब कलम ही बिक जाए तो पेशे की शुचिता संरक्षित रखने के बजाय घर चलाने और धन जुटाने पर ध्यान दिया जाए। आप भी सोच रहे होंगे कि हम कैसी बातें कर रहे हैं और किसको संबोधित एवं संदर्भित करते हुए कह रहे हैं। तो हम आपको बता दें कि हम ये बातें द क्विंट की बेशर्म पत्रकारिता के लिए कर रहे हैं। नमस्कार, आप देख रहे हैं टीएफआई जो है देश का सबसे बड़ा अल्टरनेट न्यूज मीडिया पोर्टल, और मैं अनिकेत राज आपको बताऊंगा कि कैसे द क्विंट कश्मीर फाइल की अपार सफलता और व्यापक पैमाने पर जनता में फैली जागरूकता से बौखला गया है। इसीलिए अब वह अपनी बेशर्म, दुराग्रह जनित, प्रोपेगेंडा ग्रसित और झूठी पत्रकारिता को आगे बढ़ाते हुए Gujarat दंगा पीड़ितों के आर्थिक सहायता हेतु चंदा जुटा रहा है। इतना ही नहीं, जमा हुई राशि सिर्फ और सिर्फ Gujarat दंगों के शिकार हुए मुस्लिमों पर ही खर्च की जाएगी। द क्विंट का यह अभियान न सिर्फ उसकी विभाजनकारी पत्रकारिता को प्रदर्शित करता है, बल्कि उसकी हिंदू फोबिया, मोदी फोबिया और भारत फोबिया को भी प्रदर्शित करता है। इस खबर की विवेचना करने से पहले हमें क्विंट की डीप हिस्ट्री का भी अध्ययन करना होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। द क्विंट की स्थापना राघव बहल और रितु बहल, जो कि उनकी पत्नी भी हैं, ने मिलकर की थी। कहानी 2011 में शुरू होती है। श्री बहल मीडिया ग्रुप से बहुत ज़्यादा कर्ज में थे। उन पर अपने बैंकों का सही और निष्पक्ष खुलासा न करने का भी आरोप लगाया गया। उन्होंने 29 मई 2014 को नेटवर्क आधिकारिक रूप से छोड़ दिया था। उसने सारा फंड तो ले लिया, लेकिन कर्ज में डूबी कंपनी को ऐसे ही छोड़ दिया। इसका मतलब झूठ और फरेब पर ही क्विंट की स्थापना हुई है। इसके साथ ही उनके पास the Scroll, the Wire and the Print का भी मालिकाना हक है। सभी चैनलों के विचार एक जैसे हैं, जो कि हिंदू फोबिया, मोदी फोबिया और भारत फोबिया विचारों को प्रदर्शित करते हैं। द क्विंट की पत्रकारिता भी अब जाकिया जाफरी और तीस्ता सीतलवाड़ सरीखे तथाकथित समाज सेवियों से भी नीचे गिर चुकी है। दरअसल यह मीडिया संस्थान चंदा जुटाकर दंगा पीड़ितों की मदद नहीं करना चाहता, बल्कि इस माध्यम से अपना विज्ञापन और प्रचार प्रसार कर रहा है। यह सिर्फ द क्विंट के लिए एक लोकप्रियता स्टंट ही नहीं है, बल्कि यह हिंदुओं और मोदी सरकार को नीचा दिखाने का एक कुत्सित प्रयास भी है। द क्विंट आपको यह कभी नहीं बताएगा कि मुस्लिम चरमपंथियों ने ही ट्रेन में आग लगाकर उनसठ हिंदुओं की हत्या कर दी थी, जिसके कारण लोगों में प्रतिशोधपूर्ण प्रतिक्रिया की भावना फैली। द क्विंट आपको यह कभी नहीं बताएगा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने, जो कि उस समय Gujarat के मुख्यमंत्री भी थे, शीघ्रता शीघ्र कार्रवाई करते हुए अपने पड़ोस के कांग्रेस शासित राज्यों से पुलिस और सुरक्षा की मदद मांगी थी, लेकिन सभी ने मना कर दिया था। द क्विंट आपको यह भी नहीं बताएगा कि लाख कोशिशों और एसआईटी के गठन के बावजूद भी नरेंद्र मोदी और उनकी सरकार को इस मामले से क्लीन चिट मिल चुकी है। और सबसे अंतिम किंतु सबसे महत्वपूर्ण बिंदु जो क्विंट आपको नहीं बताएगा वो यह है कि उस दंगे के पीड़ितों में हिंदू भी शामिल थे और सबसे ज्यादा शिकार तो वहां के माहौल से प्रभावित हुए हिंदू व्यापारी थे। इसके साथ साथ इस दंगों के पश्चात मोदी सरकार ने मुसलमानों के उत्थान के लिए जो अथक प्रयास किया है वह एक मील का पत्थर है और यह Gujarat के सामाजिक सूचकांक में भी दिखता है। आपको जो सिर्फ दिखाया जाएगा वह ढकोसला और propaganda होगा। द क्विंट के ऐसा करने के स्वाभाविक कारण भी हैं। यदि आप सत्ता में हैं तो आप क्या करेंगे? आपका जवाब होगा मीडिया पर नियंत्रण। 2004 से 2014 तक जब कांग्रेस सरकार थी, इस दौरान यही स्थिति रही। कांग्रेस श्री बहल के वित्त को प्रयोग करने और झूठे विचार दोनों का प्रयोग कर जनता को दिग्भ्रमित करने के लिए श्री बहल को खुली छूट दी। इसके साथ क्विंट ज्यादातर जेएनयू क्वालिफाइड छद्म बुद्धिजीवियों को ही हायर करता है। जिस दिन नरेंद्र मोदी सत्ता में आए थे, अर्थात 26 मई 2014 को, उसी दिन श्री बहल ने भी नेटवर्क 18 छोड़ा था। उन्हें लग गया था कि अब उनके जाने का समय आ गया है और एक ऐसे पत्रकारिता के नींव रखने का अवसर प्राप्त हुआ है जो कांग्रेस के विचारों और एजेंडा को आगे बढ़ाएगी। अपने आप को बचाने के लिए वे कांग्रेस के काले सच और काले हाथ के साथ हो गए और अब तक हैं। अगर आपको विश्वास न हो तो हाल के दिनों में इस चैनल के प्लेटफॉर्म पर होने वाले बहस को देख लीजिए। आपको लगेगा कि किसी पाकिस्तानी टीवी का न्यूज देख रहे हैं। द क्विंट के द्वारा किए गए बहस के कुछ मुद्दे इस प्रकार हैं। क्या भारत ने बालाकोट में हमले किए हैं? क्या भारतीय सेना ने सर्जिकल स्ट्राइक किए हैं? कुलभूषण यादव जासूस थे। क्या भारतीय पायलट ने सचमुच एफ सिक्सटीन को मार गिराया है? आरएसएस एक हिंदू आतंकवादी संगठन है। ये सारे शीर्षक द क्विंट के द्वारा किए गए बहस के मुद्दों के हैं। पत्रकारिता किसी सरकार के पक्ष में तो नहीं होती, लेकिन वास्तव में भाजपा इस कारण सराहनीय है क्योंकि वे अपने विचार पर टिके रहें। डोनाल्ड ट्रंप और थेरेसा जैसी विदेशी नेताओं ने भी अपने भाषण में इस्लामिक आतंकवाद का हवाला दिया, लेकिन मोदी ने कभी ऐसा नहीं किया। उन्होंने पीएम की गरिमा का ख्याल रखा, लेकिन लगता है क्विंट पत्रकारिता की मर्यादा भूल गया है। वे आरोप लगाते हैं कि कुछ मीडिया द्वारा लोगों को राष्ट्र विरोधी बता दिया जाता है, तो उनसे भी एक जवाबी सवाल पूछा जाना चाहिए कि आपको हिंदू धर्म को आतंकवाद से जोड़ने का अधिकार किसने दिया?